Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में MBBS, BDS और AYUSH की जो लेटेस्ट एक्टिविटीज चल रही हैं, कौन से स्टेट में क्या एक्टिविटीज है, उसके बारे में हम बात करेंगे। इसमें AYUSH के लिए जो सेंट्रल के registration है वो स्टार्ट हो चुके हैं और बाकी स्टेट के registration भी AYUSH के लिए स्टार्ट हो चुके हैं। तो आप अपनी स्टेट की AYUSH की वेबसाइट पर एक बार विजिट कर लें, वहां देख लें कि आपकी लास्ट डेट क्या रहेगी, कब registration है, चॉइस फिलिंग कब रहेगी। वैसे कुछ एक स्टेट का मैं यहाँ आपको अपडेट दे देता हूँ, उसके बाद में हम MBBS, BDS की अपडेट के बारे में भी बात करेंगे जो लेटेस्ट है। तो सेंट्रल के registration स्टार्ट हो चुके हैं, ये आप सबको पता चल ही गया होगा, मैंने भी शेड्यूल का पहले वीडियो बना दिया था। अब बात करें महाराष्ट्र स्टेट की, तो महाराष्ट्र स्टेट में भी आयुर्वेदा, होम्योपैथिक, यूनानी इनके registration स्टार्ट हो चुके हैं। तो जो AYUSH में admission लेना चाहते हैं स्टूडेंट, जिनके मार्क्स कम हैं, दूसरे स्टेट के private medical college में admission लेना चाहते हैं, तो उनके लिए 15% सीटें रिजर्व हैं हर एक स्टेट की। तो उनमें अगर admission लेना चाहते हैं तो उनकी स्टेट की अथॉरिटी से ही admission मिलेगा, तो वहां पर आपको विजिट करके registration कर देना है। तो महाराष्ट्र स्टेट का जो शेड्यूल है इसमें AYUSH का, वो ऑनलाइन registration स्टार्ट हो चुके हैं 29 जनवरी को और लास्ट डेट रहेगी इसकी 3 फरवरी 22 रात 9 बजे तक। ये इनका registration का शेड्यूल रहेगा और fees पेड भी कर सकते हैं 3 तारीख को रात ग्यारह बजे, बारह बजे तक कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की पीडीएफ आपको अपलोड करनी है वो भी सेम डेट तक करनी है। जो स्टेट मेरिट आएगी वो 4 फरवरी को आ जाएगी और इसमें जो seat मैट्रिक्स आएगा वो 4 फरवरी को आ जाएगा इसमें। इसके बाद में रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा टेंथ फरवरी 22 को महाराष्ट्र स्टेट के AYUSH का। तो ये तो हो गया महाराष्ट्र स्टेट की। अब मध्य प्रदेश स्टेट के AYUSH की हम बात करें इसमें, तो इसके registration 22 जनवरी से स्टार्ट होके 9 फरवरी 22 इसकी लास्ट डेट है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की जो लास्ट डेट है वो टेंथ फरवरी 22 है। इसके बाद में जो रिजल्ट आ जाएगा वो 24 फरवरी 22 को रिजल्ट आ जाएगा। अब बात करते हैं हम उत्तर प्रदेश स्टेट की, तो उत्तर प्रदेश स्टेट के AYUSH के registration फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट होने जा रहे हैं। फोर्टीन्थ फरवरी इसकी लास्ट डेट है। इसमें जो मेरिट आएगी वो 15 फरवरी को आ जाएगी और इसमें जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन 17 से 21 तक होंगे और इसमें जो इसमें रिजल्ट आएगा, इसमें रिजल्ट आना है, वो रिजल्ट आना है 28 फरवरी 22 को।
सॉरी, जो ऑनलाइन इसमें जो रिजल्ट आएगा वो 26 फरवरी को आ जाएगा। तो ये first round का शेड्यूल है। second राउंड का शेड्यूल आप यहाँ पर देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश स्टेट में जो यहाँ की private medical, ये सॉरी, private जो कॉलेजें हैं ayush की, उनमें ऑल इंडिया का कोई भी स्टूडेंट admission ले सकता है। इसमें कोई 15% seat का बाउंडेशन नहीं है। अब बात करते हैं राजस्थान स्टेट की, तो राजस्थान स्टेट के भी registration की लास्ट डेट आज ही है, थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 है। तो इसमें जो ऑल इंडिया के private कॉलेज में admission लेना चाहते हैं ऑल इंडिया के स्टूडेंट 15% कोटा के तहत उनको भी registration करना है, और जो 85% के तहत admission लेना चाहते हैं State Quota की seat, उनको भी registration करना है, उनकी भी लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 है। इसके बाद में चॉइस फिलिंग होगी, वो सिर्फ private कैंडिडेट के लिए जो ऑल इंडिया कैंडिडेट से अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए ही होगी। अभी शेड्यूल उसका आगे का जो शेड्यूल है वो 15% के लिए ही आया है, State Quota के लिए आगे का शेड्यूल नहीं आया है। लेकिन राजस्थान के जो कैंडिडेट ayush में admission लेना चाहते हैं उनको registration थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 तक करना अवश्य ही है। अब हम बात करते हैं आगे जो त्रिपुरा स्टेट की। जो त्रिपुरा स्टेट का registration की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 दोपहर 12 बजे तक है। तो अगर त्रिपुरा में admission लेना चाहते हैं MBBS के लिए तो registration कर सकते हैं, वहां अदर स्टेट कैंडिडेट की 20 सीट्स हैं। इसके बाद में हम यूपी की बात करें तो यूपी का जो चॉइस फिलिंग का डेट है आज लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जनवरी 22 है। इसके बाद में हम बात करें आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश के भी registration स्टार्ट हो चुके हैं कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के, मैनेजमेंट के तेलंगाना के भी नहीं हुए, आंध्र प्रदेश के भी नहीं हुए, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के आंध्र प्रदेश के हो गए हैं। वो 29 जनवरी से स्टार्ट हो चुके थे और 4 फरवरी इनकी लास्ट डेट है। इसके बाद में बात करें हम तेलंगाना स्टेट की, तो तेलंगाना स्टेट के कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के registration ऑलरेडी हो चुके हैं, क्लोज हो चुके हैं, और जो ayush के registration है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेके सिक्स फरवरी ट्वेंटी टू शाम पाँच बजे तक हैं। अब बात करते हैं हम गुजरात के MBBS BDS admission के बारे में, तो इनका भी शेड्यूल आ चुका है। गुजरात का चॉइस फिलिंग थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी टू तक है और इनका जो रिजल्ट आना है वो फर्स्ट फरवरी ट्वेंटी टू शाम पाँच बजे तक आ जाएगा। इसके बाद में हम पंजाब के ayush की बात करें तो पंजाब के ayush की जो लास्ट डेट है वो फिफ्थ फरवरी 22 रखी गई है। अगर आप पंजाब स्टेट के AYUSH में admission लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आप registration कर सकते हैं। तो ये अलग अलग स्टेट की MBBS, BDS, AYUSH के बारे में लेटेस्ट अपडेट थी। और जानकारी के लिए आप अपने स्टेट की वेबसाइट पर विजिट करते रहें। All India quota MBBS, BDS का रिजल्ट फर्स्ट फरवरी 22 को आना है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।